इस सरहा आशिकी का पसर छोड़ चांगा इस पर शो में आये गेस्ट अनुमले, नेहा ककर और विशाल ददलानी ने स्टैंडिंग वेशन दिया अनुमले, नेहा ककर और विशाल ददलानी शो में गेस्ट के तौर पर आये थे तीनो सिंगर, सोनी टीवी पर 12 ओक्टूबर से प्रसारित होने वाले सिंगिंग रियाल्टी शो इंडियन आइडल में जज के रूप में नज़र आएंगे अपने कमेंट में अनू मलक ने कहा ये जो तुमने गाना चुना है इस उमर में ये बड़ी काबिल एतारीफ है इस गाने को तुमने इतनी खुबसूरती से गाया है कि मैं क्या बताऊं और मुझे लगता है कि इंदी फ्यूचर तुम बहुत बड़े सिंगर बनोगे क्योंकि तुम्हारे अंदर वो फील है, वो होना चाहिए God bless you, I am so happy to meet you वहीं guest निहा कक्र ने कहा कि हर्शत आप जिस सरह से गाना गाते हो और आप जितने क्यूट हो, मेरा दिल आपने जीत लिया है आपको शूज का शौक है ना, मैं आपको वन लाक रुपीज दे रही हूँ आप उससे जितने शूज लेना चाहते हो, ले लेना सूपर स्टार सिंगर शूपर, महमानों के रूप में इंडिन आइडल 11 के जुज नेहा ककर के साथ विशाल ददलानी और अन्नो मलिक भी सेट पर आए इस शूपर हर्शितनाथ उन प्रतियोगियों में से एक है जो एक के बाद एक सूपर हिर्ट पॉफॉर्मेंस दे रहे हैं आपको बता दे कि जब वो ओडिशन के लिए आये थे तो जुज ने ध्यान दिया था क्योंगी आर्थिक इस सिती काफी कमजोर थी कि उनका परिवार एक जोड़ी नए जूते भी नहीं खरी सकता था ये बाद काफी प्रवुक्ता से इस शोपर दिखाई दी है इनन अडल 11 के जज़िस नेहा ककड विशाल ददलारी और अनु मलिक ने असन के प्रतियोगी हर्षित नात को सुना तुप प्रभावित हुए बिनार रह नहीं पाए उन्हें सुनने के बाद बॉलिवूड इंडस्ट्री की बेहत प्रतिबाशाली गाई का नेहा ककड अपने उत्सा पर काबू नहीं कर सकी वो मंच पर जाकर हर्षित को खुबसूरती से गाने के लिए बधाई देने लगी निहान ने उन से कहा आपकी गाई की कमाल है जिस सवास से आप धन हैं वो बेहर शान्थ है आप आने वाले समय में एक महान पार्ष रायक बन सकते हैं मैंने आपकी प्रोग्रेस देखी है और मैं आपकी कहानी भी जानती हूँ जब आप आप आडिशन के लिए आये थे तो मैंने आपका वीडियो देखा था और मैं आपकी इमानदाली से बहुत प्रभावी थूई थी गौर हो कि ये बच्चों का सिंगिंग रियाल्टी शो है इसमें 15 साल से कव उम्रे के बच्चे शामिल किये गए हैं इसके जज़ज में हिमेश शम्या, अलकायादमिक और जावेद अली है बहीं शो के एंकर जैभानुशाली है इस शो को गौरेश शुषी की कौनसेक पर तयार किया गया है जिन में चार गुरूओं को रखा गया है जिन में जोतिका तंगरी, सल्मान अली, नितिन कुमार और सचिन वालवे की शामिल है